नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं कि चाचा की जमीन में भतीजे का हक कब मिलता है। ठीक है, अर्थात चाचा की जो जमीन रहती है वो भतीजे को कैसे और कब प्राप्त हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, इसको हम ऐसे समझेंगे कि जैसे कोई ए नाम का व्यक्ति है, ठीक है, और इस ए नाम के व्यक्ति के नाम पर अगर कोई खेत है, जैसे मान लेते हैं कि छः बीघा जमीन है और इस ए नाम के व्यक्ति की अगर मृत्यु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में इसकी संपत्ति जो है वह इसके भतीजे को या भतीजी को कब प्राप्त हो सकती है। इस संपूर्ण जानकारी को आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे मान लेते हैं कि इस ए नाम के व्यक्ति की मृत्यु हो चुकी है, इसके नाम पर ये छह बीघा जमीन है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि सबसे पहले इस ए नाम के व्यक्ति के जितने भी वारिस है, जैसे पुत्र है, पुत्री है, विधवा है या माता है या पिता है, ठीक है, अगर ये लोग हैं तो ऐसी स्थिति में उन लोगों को यह जमीन जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर इस व्यक्ति के घर पर किसी पुत्र ने कभी भी जन्म नहीं लिया है, किसी पुत्री ने भी कभी भी जन्म नहीं लिया है, ठीक है, इसकी जो विधवा है, ठीक है, इसकी विधवा जो है अर्थात इसकी पत्नी जो है वह इसकी मृत्यु के पूर्व ही मृत हो चुकी है। क्या हुआ? मृत हो चुकी है, या फिर इस व्यक्ति का विवाह ही नहीं हुआ है, तो ऐसी स्थिति में इसके पुत्र पुत्री भी नहीं होंगे, इसकी विधवा भी नहीं होगी। लेकिन ऐसी स्थिति में क्या होता है कि इसकी माता जो है, उसकी इसकी जो माता है, एक ही माता जो है वह इस जमीन को प्राप्त कर सकती है। लेकिन क्या होता है कि अगर इस ए की जब मृत्यु हुई है उस समय इसकी माता जो है वह भी जीवित नहीं है, अर्थात इसकी मृत्यु से पूर्व ही इस माता की मृत्यु हो चुकी है। तो ऐसी स्थिति में इसकी संपत्ति जो है इन लोगों को तो किसी को प्राप्त होगी नहीं। लेकिन क्या होता है कि इनके बाद में इस ए के जो पिता रहते हैं, कौन रहते हैं, पिता जो रहते हैं उनको इस संपत्ति को प्राप्त करने का अधिकार रहता है। लेकिन देखिए, अगर जब इसकी मृत्यु होती है उस समय इसके पिता भी जीवित नहीं है, अर्थात इसकी मृत्यु से पहले ही पिता एक्सपायर हो चुके हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि इस ए की संपत्ति जो है, इस ए की जो संपत्ति है, ठीक है, इस ए की जो संपत्ति है, ये जमीन जो है ये किसे मिलेगी? इसके भाई और बहनों को। किसको? भाई और बहन को प्राप्त होगी। किसको? भाई और बहन को प्राप्त होगी। लेकिन देखिए, अगर इसकी जब मृत्यु हुई है उस समय अगर इस ए के कोई भाई भी जीवित नहीं है, इसकी कोई बहन भी जीवित नहीं है, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि अगर इस ए के अगर कोई भाई है, जैसे बी नाम का कोई भाई है, ठीक है, और उसकी मृत्यु भी इसकी मृत्यु से पूर्व हो चुकी है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, इस बी के जो भी पुत्र पुत्री है उनको यह संपत्ति प्राप्त हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार के जो प्रावधान दिए गए ये हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम की धारा आठ में दिए गए हैं और अनुसूची में दिए गए हैं। तो मैं विश्वास रखता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों को शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।